पहलवानों के मामले में एक बड़ी खबर आ रही है। मीडिया में इस तरह की खबर चल रही है कि नाबालिग पहलवान अपने बयान से मुकर गई है। हालांकि तक इस बात की पुष्टि नहीं करता है। पीड़िता पहले दिल्ली के कनॉट पुलिस थाने में बयान दी थी, जिसके बाद अब दिल्ली पुलिस कोर्ट में बयान दर्ज करवाने पटियाला हाउस कोर्ट ले गई और अब यह दावा किया जा रहा है कि यहां वो अपने पिछली बयान से मुकर गई है। हालांकि इसकी पुष्टि दिल्ली पुलिस की ओर से नहीं की गई है। बयान दर्ज होने के समय कोर्ट में नाबालिग पहलवान के पिता और दादा भी साथ में ही मौजूद थे। मीडिया में चल रही इस खबर को लेकर अभी तक दिल्ली पुलिस की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया गया है और न ही पीड़ित पहलवान और उनके परिवार वालों की ओर से इस खबर पर कोई प्रतिक्रिया दी गई है। कल देर शाम ये भी खबर चल रही थी कि नाबालिग पहलवान अपने केस वापस ले ली है। हालांकि जब इसको लेकर मीडिया ने नाबालिग पहलवान के पिता से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने केस वापस लेने की खबर को सिरे से नकार दिया है। वहीं अगर सूत्रों की माने तो मजिस्ट्रेट के सामने 2 जून को नाबालिग महिला पहलवान ने पटियाला हाउस कोर्ट में अपनी शिकायत वापस ले ली है। नाबालिग महिला पहलवान ने कोर्ट में कहा है कि उनके साथ भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह ने कभी सेक्सुअल हैरेसमेंट नहीं किया है। मीडिया में चल रही इस खबर की पुष्टि दिल्ली पुलिस के बयान आने के बाद ही हो पाएगी। लेकिन अब सवाल यहां ये उठ रहा है कि अगर नाबालिग पहलवान कोर्ट में अपने बयान से पलट गई है तो क्या पहलवान ने कोर्ट में अपने बालिग होने की बात की है? हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कुछ दिनों पहले ही पीड़ित पहलवान के ताऊ ने मीडिया के सामने ये दावा किया था कि लड़की नाबालिग नहीं बल्कि बालिग है। इस सवाल के बाद अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर नाबालिग पहलवान अपनी शिकायत वापस ले ली है तो फिर बीजेपी सांसद बृजभूषण सिंह के ऊपर से पॉक्सो एक्ट भी हट सकता है और अगर ऐसा होता है तो बृजभूषण सिंह के ऊपर लटक रही गिरफ्तारी की तलवार भी हट जाएगी। आपको बता दें कि पहलवानों के एफआईआर की जो डिटेल सामने आई थी उसमें नाबालिग पहलवान ने अपनी शिकायत में कहा था कि बृजभूषण सिंह ने उसे कसकर पकड़ लिया, तस्वीर खिंचवाने का नाटक किया, अपनी ओर खींचा, कंधे पर जोर से दबाया और फिर जानबूझकर उसके शरीर को गलत तरीके से छुआ। जबकि पीड़ित पहलवान ने यह भी कहा था कि वो उसका पीछा न करे। बहरहाल अब देखना यह होगा कि नाबालिग पहलवान के अपने बयान से मुकरने की खबर पर दिल्ली पुलिस या पीड़ित पहलवान की ओर से क्या कहा जाता है।